Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, Reliance Industries में अपने प्रीवियस वीडियो में हमारा जो फ्रेश बाइंग था 2268 का हमारा फ्रेश बाइंग था और स्टॉक गया 2224। हमारा पहला टारगेट था 2290, सेकंड टारगेट था 2340, हमारा फाइनल टारगेट जो 2340 के ऊपर हम लोग लेके चलते हैं हमारे फाइनल एग्जिट के लिए 2370 एंड 2510। 2370 टारगेट अचीव नहीं हुआ, 2510 भी टारगेट हमारा अचीव नहीं हुआ। हमारे बस ओनली इसके अंदर सिंपल टारगेट अचीव हुए जो हम लोग अपने शॉर्ट टर्म एंड प्रोफेशनल के लिए लेके चलते हैं। और आज का ये है 2335 एंड हमारा 2340 का भी टारगेट अचीव नहीं हुआ एंड स्टॉक यहाँ पे 200 EMA से रिजेक्ट हुआ। तो मैं आपको यही बताना चाहता हूँ, स्टॉक हो सका हो सका तो स्टॉक क्या करेगा, यहाँ इस लेवल 2312 रुपीस तक जाएगा। जाने के बाद स्टॉक यहाँ पे बायर को अट्रैक्ट करेगा, अट्रैक्टिव प्राइस लाएगा, एंट्री लेगा, फिर स्टॉक ऊपर लेके जाएगा। तो मैं आपको अभी भी सजेस्ट करता हूँ कि जो अभी तक मेरे बाइंग पे लेवल्स पे एंट्री नहीं लिए तो दोस्तों अभी भी आप एंट्री ले सकते हैं एट द रेट ऑफ 2318 और एट द रेट ऑफ 2300 मंडे जो भी मिला भाई आप उस पर एंट्री लेके चलो, ठीक है। अभी स्टॉक के अंदर डबल बॉटम फिशिंग हुआ। कभी भी याद रखो डबल बॉटम फिशिंग इंडिकेट करता है कि बायर पैनिक है और उन लोगों को पैनिक करना है, उसके बाद स्टॉक को भगाना है। एंड यह फाइनल क्लबिंग है दोस्तों, जिधर एक लूज कैंडल फॉर्मेशन बनेगा उसके बाद सॉलिड कैंडल फॉर्मेशन के साथ ऊपर भागेगा। क्यों भागेगा? क्योंकि निफ्टी और bank Nifty pressure on full on buying है, pressure on full on buying है और माइनस वन फोर्टी फाइव और माइनस टू हंड्रेड से ये बाइंग ले चुका है और इसका ट्रेंड आप लोगों को लेके जाएगा प्लस टू हंड्रेड से लेके प्लस वन सेवेंटी टू तक मैट्रिक्स सीरीज में आपको ऊपर लेके जाएगा। अगर ये इतने लेवल ऊपर लेके जा रहा है तो डेफिनेटली हमारे टारगेट हम लोगों को मिलेंगे। तो बस मेरा सजेशन है, तो रिलायंस को मत छोड़ो, टारगेट पकड़ के बैठो, आप लोगों को आपके लेवल काफी जल्दी ही देखने को मिलेंगे दोस्तों। तो यही था मेरा अपडेट Reliance Industries पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.